हेलो स्टुदेंट्स मैं हूँ आपका एजुगेटर कमलाक्ष जहा 16th of October 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं इस लेक्चर में हम लोग सभी सोर्से से निउस को कवर करते हैं आपने इस लेक्चर को अगर एक बार एंड तक देख लिया तो आपको किसी भी सोर्स से Current Affairs को प्रिपेर करने की आवशक्ता नहीं होती है यहाँ पर General Studies के Topics भी हम लोग साथ में लिंक करते हुए कवर करते हैं पूरी चीजों को अगर आप Civil Services की तयारी कर रहे हैं तो आपके लिए mandatory है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना यहाँ पर Prelims और Mains दोनों Point of View से निउस को कवर किया जाता है English, Hindi दोनों में निउस कवर की जाती है जिस प्रकार से Civil Services में GS Paper 1, 2, 3, 4 हम लोग को देखने को बलता है तो यहाँ पर उसी के according हम लोग निउस को भी कवर करते हैं देख सकते हैं यह Paper 2 और Paper 3 के कुछ topics जो आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं and guys lecture को start करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि अगर आपको guaranteed selection चाहिए examination में तो यह जो lectures में आपको provide करा रहा हूँ इन lectures को आपको regularly देखना है और जितने भी instructions में lecture के दोनान आपको provide कराता हूँ उसको आपको religiously, regularly और इमानदारी से follow करना है हर एक चीज़ को, तभी जाकर guaranteed selection आपको मिलेगा and guys guaranteed selection की जो बात है मैं यह ऐसी दूसरों की तरह हवावाजी में नहीं करता हूँ इसके बेकाइदा मैं आपको proof भी provide कराता हूँ अपने students को आप चाहें तो description पर आपको video मिल जाएंगे उन videos को देखकर आप proof जो है वो देख सकते हैं कि जो भी topics में आपके regularly cover कराता हूँ आप खुद देख सकते हैं कि उन topics में से directly questions बनते हैं examination के अंदर and secondly guys I highly recommend you कि आप monthly PDF paid package को जरूर join कीज़ेगा क्योंकि अगर आप इस paid package को join करेंगे तभी जाकर इन lectures का पूरा लाभ आपको मिलेगा and इस paid package की fees भी काफी nominal है minimum 100 rupees per month पूरे महीने का जो charge है जो fees है वो सिर्फ 100 rupees है and लाभ कैसे मिलेगा आपको तो वो मैं आपको समझाता हूँ तो देखिए guys आपको सिर्फ regular basis पर जो मैं lectures provide करा रहा हूँ सिर्फ उनको देखना है आपका पूरा concentration lecture को देखने के उपर होना चाहिए आपको अपना time waste नहीं करना है handwritten notes बनाने में क्योंकि अगर आप handwritten notes बनाओगे तो उसमें आपका काफी सारा time जो है वो चड़ा जाएगा और current affairs एक ऐसी चीज़ है जो कि regular basis पर आती है तो आपका regular basis पर एक तो notes बराने का time बच जाता है आप उस time को utilize कर सकते है general studies के topics पढ़ने में मैं जो task देता हूँ वो करने में मैं जो homework देता हूँ वो करने में इसके लाब option की आप तयारी कर सकते है आप देखो आपको सुबह lecture देखना होता है रात में आपको सोने से पहले में lectures के notes आप तक provide करा देता हूँ तो आप सोने से पहले lectures के ये notes पढ़ते हैं तो आपका क्या हुआ पहली बार revision हो गया first time revision हो गया इसके इलावा मैं आपको हर Sunday को एक compilation देता हूँ आता हूँ जिसमें कि आप तीसरी बार revision करता है तो अगर आपने एक topic को तीन बार revise कर लिया तो mains में बैटने से आपको कोई नहीं रोक सकता है and मुझसे बहतर आप खुदी जानते हैं कि revision कितना important role play करता है इस examination में इसके अलावा इतना ही नहीं मिलता आपको इस paid package में मैं आपको month के end में minimum 150 questions civil services examination के pattern की उपर base provide कराता हूँ यह वो questions होते हैं जो आपने पूरे महीने तक यह question उन topics से बनते हैं जो आपने पूरे महीने तक cover किये हैं पढ़े हैं जो मैंने आपको पढ़ाए हैं तो इससे क्या होता है आपकी एक बहतरीन practice हो जाती है जिससे कि आपके selection को कोई नहीं रोख सकता तो इस तरीके की strategy और इस तरीके की practice जो है वो मैं आपको इस paid package में कराता हूँ जिसकी fees minimum 100 rupees per month की है आप चाहें तो description पर check कर सकते हैं कि कैसे आपको इस paid course को जो है वो join करना है and guys आप पहले lecture देखिएगा अगर आप नए आए हैं तो पहले lecture देख लीजे अगर मैं जो आपको समझा रहा है अच्छे से आपकी understanding build up हो रही है तो channel को subscribe कर लीजेगा and bell icon पे भी जरूर hit कीजेगा और same नाम से telegram पर भी एक channel है जिसको आप join कर सकते हैं and अगर आप facebook पर है तो आप मेरे नाम कमलाक्ष जा को search करके मुझे add भी कर सकते हैं guys आज से आप लोगों के लिए एक नया initiative मैंने शुरू किया है इसमें थोड़ा सा और जादा time अब मुझे invest करना पड़ रहा है ये आपके लिए lecture बनाने के लिए बट मैंने सोच लिया है कि मैं अपनी तरफ से तो है बहुत time invest करूँगा और आपको best to best content provide कराऊँगा आज से आपको ऐसा content मिलने वाला है कि जिसको देखने के बाद आप कोई भी topic को भूलो गए ही नहीं और ये topic आपके लंबे समय तक आपके mind में feed रहेगा ये guys इसमें मैंने slide जो है वो आपके लिए आज से interactive बना दी है क्योंकि mainly जैसा अगर देखा जाए कि civil services का भी जो UPSC prelims था तो उसमें ये चीज तो clear हो गई थी कि UPSC ने बता दिया था कि अपसे आपको current affairs जो traditional तरीके से आप पढ़ते आ रहो आपसे आपको वैसा नहीं पढ़ना है आपको current affairs की एक अच्छी in-depth जानकारी होनी ज़रूरी है और in-depth का topic को जो है वो targeted तरीके से पढ़ोगे कि एक topic जो है उसमें target तरीके से आपको क्या चीज पढ़नी है किस चीज पे ज़्यादा focus करना है और वो पूरी चीज जो है वो आपकी देखो यहाँ पर किस चीज पे ज़ादा फोकस करना इसका मतलब यह नहीं है कि हम लोग जो है वो topic को आधा दूरा पढ़ेंगे topic को पूरा ही पढ़ेंगे बट इस तरीके से पढ़ेंगे कि एक topic crystal clear आपके mind में जो है वो बिल्कुल feed हो जाए तो यह जो है वो जो pdf आपको मैं दिखा रहा हूँ तो यह आपके वास मिल चुकी होगी अलरड़ी बट अभी इस pdf को आपको नहीं बढ़ना यह पूरा theory जो है लिखी हुए जो आज topics अब डिसकर्स करेंगे यह English में आपको दिखाई जा रही है प्रेंडली pdf भी दो daily basis पर तो आप इस pdf को print out करा सकते हैं इतना ही नहीं daily lectures की pdf भी मैं आपको provide करा हूँगा इसमें यह मत सोच ना कि मैं आपको वो सिर्फ वाली slide जो मैंने भी आपको दिखाई है वो ही provide करा हूँगा यह वाली नहीं daily lectures अभी आप जो देखोगे आज की rate में तो उसकी भी आपको pdf जो है वो provide की जाएगी जैसे कि यह जो lecture अभी शुरू हो रहा है आपका और गई सौरी आज lecture शुरू करने में थोड़ा सा जादा समय मैंने आप लोगों का ले लिया बट यह important था आप लोग को information provide कराना की changes जो है वो मैंने क्यों किये और इस changes से आपको क्या benefit मिलेगा यह जानना आपके लिए बहुत जादा जरूरी था तो चलिए अब फटा फट lecture को finally शुरू कर लेते हैं तो paper 1 से related आज कोई topic नहीं आया है directly paper 2 से related topics को discuss करेंगे पहला जो topic है इसमें बात हो रही है Right to Information Act 2005 के बारे में सूचना का अधिकार अधीनियम 2005 के बारे में तो अभी यह topic news में क्यों है क्योंकि बताया रहे कि 12 October 2020 को 15 साल complete हो गया है Right to Information Act 2005 के और 15 साल में हम लोग को क्या performance इसकी देखने को मिली है तो 220,000 से जादा cases pending है और ये cases कहाँ पर pending है Central और State Information Commission के पास केंद्र और राज ये सूचना आयोगों के पास अब ये question प्रिलिव से बन सकता है कि Right to Information की Final Court of Appeal कौन सी है Final Court of Appeal समझते हो नब क्या होता है जैसे कि District Court के अंदर हम लोग देखते हैं कि मामला चल रहा होता है District Court में जो judge होते हैं वो अपना judgment दे देते हैं फिर आप उनके judgment को challenge कर सकते हो Honorable High Court के पास और Honorable High Court के judgment को आप challenge कर सकते हो Honorable Supreme Court के पास तो ये हम लोग को जो appellate system देखने को मिलता है तो जिसमें जो final court होती है अपील की जैसे की इस case में हम लोग को Honorable Supreme Court देखने को मिल रही है वैसे ही Right to Information RTI के मामले में जो final court होती है अपील की वो होती है Central and State Information Commissions This is very important ये चीज़ याद रखना prelims में इस प्रकार से उची जा सकती है ठीक है और सबसे ज़ादा cases pending महराश्वा के अंदर बताए जा रहे है उसके बाद फिर हम लोग को उत्तर प्रदेश और Central Information Commission के पास सबसे ज़ादा cases जो है वो pending बताए जा रहे हैं तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी याद रखनी है और cases जो है guys ये क्यों pending है तो बताए जा रहे है कि employees बगर ऑफिस में नहीं है employees की कमी हम लोग को देखने को बिल रही है कम चमता पर ये काम कर रहे है तो that's why जो है वो cases pending हम लोग को नजर आ रहे है देखने को बिल रहे है इवन इतनी बुरी स्थिति है कि Central Information Commission जो है वहाँ पर कोई भी chairman हम लोग को नहीं देखने का बिल रहे है कोई भी अध्यक्ष इस office में नहीं है तो ये देखिए आप यहली चीज आप लोग को बता होनी चीए कि news में ये topic right to information कर क्यों हम लोग को देखने का बिल आ था बट हम लोग बात करेंगे right to information act के बारे में थोड़ा सा detail में इससे related आपसे questions जो है वो पूछे जा सकते हैं तो सबसे पहली बात तो RTI के बारे में एक general idea तो आपको है कि आप जो है वो सरकारी जो दफतर होते हैं offices वगेरा जो होते हैं उनकी आप information RTI लगा कर जो है वो निकाल सकते हो है ना तो इसके बार में आप लोग जानते हैं थोड़ा बहुत idea आपको इससे related है तो यह जो कानून है यह क्या करता है यह कानून right to information act यह कानून rules regulations जो है वो set करता है standard set करता है rules regulation set करता है किसके लिए citizens right to information के लिए जो citizens के पास जो अधिकार है सूचना का तो वो अधिकार citizens को कैसे मिलेगा तो उससे related पूरे rules regulations हम लोग को इस कानून के अंदर देखने को मिलते हैं तो यह कानून ने set की हुई है पूरी rules regulations procedures कि कैसे एक जो citizen है जो नागरिक है तो उनको कैसे जो है वो सूचना मिलेगी सरकारी दफतर हों की ठीक है तो यह चीज है important जिसके बारे में एक general पहले idea आपको होना चाहिए अच्छा RTI ने किसको replace किया था तो इससे पहले एक और कानून हुआ करता था जिसका नाम था Freedom of Information Act 2002 सूचना की स्वतंतरता अधीनियम 2002 तो इसको replace किया है RTI ने कोशन यह बन सकता है RTI क्या fundamental right है या constitutional right है तो आपको idea होना चाहिए कि RTI जो है वो एक fundamental right है एक case हुआ था 1976 में राज नारायन वर्सेस स्टेट आफ उत्तरप्रदेश हाला कि case का नाम आपको याद रखने ही यावशक्ता नहीं है तो Honorable Supreme Court के अंदर ये case चला था तो उस समय Honorable Supreme Court ने कहा था order दिये थे कि RTI जो है right to information ये article 19 clause 1 के तहताएगी हमारे Indian constitution के तो याद रखना RTI एक fundamental right है और ये article 19 clause 1 में हम लोग को देखने को मलती है अब मेरा आपसे question is simple सा fundamental right आपने पढ़ा ही होगा अगर नहीं पढ़ा तो आपको पढ़ना ही है काफी important topics है fundamental right तो फरो लिए आपको रटे होए होना चाहिए तो article 19 आप मुझे बताएए कि क्या कहता है fundamental right का तो नीचे comment box पर इसका answer दीजेगा इसके अलावा ये कानून ये भी बताता है कि central और state level पर information commissioners जो है वो appoint किये जाने चाहिए तो appointment of information commissioners at central and state level के बारे में भी ये कानून जो है वो बताता है तो यहली चीज़ भी आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए अच्छा एक और important बात कि अगर एक citizen RTI लगाते हैं तो कितने दिनों में जो है उनको जवाब मिलेगा तो RTI एक time bound process है याद रखिएगा application का जवाब अधिकारियों को 30 दिन के अंदर अंदर देना अनिवार है mandatory है तो यह कानून में लेखा हूँ है 30 days का clause याद रखिएगा प्रलमस में बन सकता है अच्छा एक और important चीज़ अगर कोई एक ऐसी information जो की life और liberty से related हो एक person के तब उस समय पर 48 घंटे के अंदर अंदर भी application का जवाब मिल सकता है तो देखिए maximum period अगर कोई पूछे तो 30 days minimum period अगर question में आता है तो 48 hours मातर दो दिन के अंदर अंदर भी जवाब मिल सकता है अगर एक statement लिखा हो आज़ा है कि क्या ITI में दो दिन के अंदर जवाब मिल सकता है हाँ क्योंकि इस clause के अलाव आपको ये वाली चीज़ भी अच्छी से clear रहनी चाहिए तो ये चीज़ याद रखना आप आगी की बात एक और चीज़ है यहाँ पर कि अगर application जो है वो assistant public information officer के पास चली आती है assistant PIO के पास चली आती है या फिर अगर किसी दूसरी public authority के पास चली आती है application तब उस समय इसमें 5 दिन और add कर दिया जाएगा 30 दिन में और 48 घंटे में 5 days और add कर दिया जाएगा अगर किसी गलत officer के पास ये application चली आती है तो तो यहली चीज़ भी आपको थोड़ी सी पता होनी ची़ कि सरकारी दफ्तरों में ये RTI लगाई जाती है तो ये RTI की जो official website है इससे मैंने ये वाला screenshot आपके लिए निकाला है तो इसमें बकायदा लिखा है filed by Indian citizens तो एक चीज़ हमें clear हो गई कि ये सिर्फ Indian citizens के दौरा ही RTI फाइल की जाती है ठीक है तो ये ये पॉइंट याद रखना आप इंडियन citizens के दौरा सभी जितनी ministries और departments हम लोग को देखने को मिलते हैं और central government की दूसरी public authorities जो हम लोग को देखने को मिलती है तो उनके against है वो RTI लगाई जाती है ऐसा ही state government के लिए होता है उनके against जितनी भी ministries और departments है उनके against RTI लगाई जा सकती है निका RTI लगाके उनकी जानकारी जो है वो ली जा सकती है ठीक है तो ये चीज़ आप लोग के लिए थोड़ी सी जादा important है ये इस पर थोड़ा ध्यान देना अचा पहले जब ये कानू जब आया था तब उस समय 2013 तक political parties की भी information RTI के थूँ निकाली जा सकती थी बट इसको amend किया गया और 2013 के बाद से political party इसमें cover नहीं की जा रही है यानि कि आप political party की information आज की rate में जो है वो नहीं निकाल सकते RTI लगाके तो ये भी एक important clause है जिसके बारे पता होना चाहिए और ये भी पता होना चाहिए कि पहले ये clause था political parties इसमें पहले added थी इसको हटा दिया गया 2013 से इसके लावा 13 November 2019 इसको very important यहली चीज़ आपको पता ही होनी चाहिए current affairs में है honorable supreme court का एक judgment आया था जिस judgment के तहट हम लोग को देखने को बला था कि Chief Justice of India हमारे जो honorable CGI है उनके office को भी इसमें RTI में cover किया हुआ है तो याद रखिएगा अब से CGI भी RTI के अंदर हम लोग को देखने को बलते है निके CGI की information अब RTI लगा के निकाल सकते हो, सीख कर सकते हो कुछ provisions हम लोग देखेंगे यहाँ पर यह हिंदी में भी लिखा वे पूरा जहां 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 पर मुझे जरूरत लग रही है कि आपको हिंदी में भी content provide कराना है तो मैंने यहां पर भी हिंदी में provide किया है मैंने तो फिर ऐसा मत बोलना है कि जो हिंदी मीडियम से तैयारी करने students किसार आपने पूरा English में लिखा है बिल्कुल नहीं लिखा English में पूरा ऐसी चीज़ें यहां पर आपके लिए Hindi में भी provide की जा रही है जो कि आप easily समझ पाज़े से कई कवर English में चीज़ों को समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है हिंदी मीडियम के students के लिए हाला कि मैं पूरी चीज़ आपके लिए decode कर रहा हूँ बढ़ जहां पर मुझे जरूरत पढ़ रही है वहां पर मैं आपके लिए यहां पर देखिया मिलेगा यार ठीक है तो चलो उसके provisions को देख लेते हैं मुख्य प्रावधान को देख लेते हैं RTI Act के तो RTI Act का section 4 धाराचार क्या कहता है धाराचार यह कहता है कि public authority जो है उसको information देना जरूरी है अगर RTI के तहट information मांगी जाती है तो information disclose करना जरूरी है secondly section 8 clause 1 इसका क्या कहता है तो देखो एक चीज़ याद रखना RTI के तहट सभी information नहीं दी जाती है इसमें exemptions भी हम लोग को देखने को मिलते हैं और section 8 clause 2 इसी के साथ हम लोग को यह कहता है कि जो भी information official secrets act 1923 के तहट exempt की गई है तो वो पूरी information वो है वो disclose की जा सकती है मतलब ऐसी information नहीं देना है जो की public interest के खिलाफ हो जो भी official secret act 1923 के अंदर covered नहीं है exempted है वो information हम लोग दे सकते हैं क्योंकि देखो अब जैसे कि हमारा कोई mission है secret mission है अगर हम किसी mission पर काम कर रहे है तो इसकी information तो disclose नहीं कर सकते है भली कोई भी RTI आ जाते हो जैसे कि आप कल को IPS बनते हो और आप किसी secret mission पर काम कर रहे हो आप RTI लगाई गई आपकी mission के बारे में जानकारी देने के लिए तो आप क्या दोगे गया नहीं क्योंकि ये तो देश की security के लिए खत्रा हो सकता है है ना तो जो larger public interest को जो information serve करती है वो यहाँ पर provide की जाएगी और जो public interest के खिलाफ जो चीज हम लोग को देखने को मिलती है तो वो चीज जो है वो नहीं की जाएगी ठीक है याने कि public interest को खत्रा है हमारी जो उनके लिए खत्रा है कोई हम mission पर काम करें जो मैंने भी आपको example दिया ऐसा तो जो भी particular जो confidential information होती है वो नहीं provide की जाती पढ़ा larger public interest वाली information दे दी जाती है और जो official secret act के तहट जो है वो exempted है और देखिए guys official secret act के पर पढ़ लीजेगा मैंने 24 September 2020 के lecture में 24 minute 43 second पे आपको ये topic पढ़ाया था आपको simply YouTube के जो search column है ना बहाँ पर जब ये video पूरा end कर लो देख लो तो उसके आद YouTube के search column पे लिख लो कहीं भी आपने तो भूल जाओगे YouTube के search column पे लिख ले ना 24 September 2020 उसके आगे मेरा नाम लिख लेना कमलाक्ष तो जो भी list में पहला video आएगा search list में वो video अपना ही होगा ये वाला इस video के 24 minutes 43 second पे चले आना मैंने official secrets act आपको detail में explain किया हुआ पढ़ाया हुआ तो देख लिए गा उसको आप जाके ठीक है तो ये इसकी एक जानकारी आपको एक in general in provision से related भी हो नी शाहिए ठीक है तो ये RTI से related पूरा topic था बढ़ हाँ अपने एक और important चीज़ के बारे में discussion करेंगे एक amendment bill आया था जो की already pass हो गया है राजसभा के अंदर पिछले साली pass हो गया था right to information amendment bill 2019 इस bill के अंदर आपको mainly तो पर क्या चीज़े जाननी है तो देखो यहाँ पर chief information commissioner जो है उनका जो tenure है term जो है वो पहले 5 साल का हुआ करता था अभी जो amendment bill आया था उसमें इस term को जो है guys कहा गया है कि central level पर ये decide किया जाएगा state or central level पर कि information commissioner जो होते है उनका कितना tenure होगा यानि कितने साल तक जो है वो office पे रहेंगे तो वो decide करेगी अब central और state government पहले fix था 5 साल ठीक है तो ये चीज़ याद रखना है ये changes लाएगा इसके अलावा salary को लेकर भी एक clause था simple सी चीज़ याद रखना कि जो central information commission है उसके अंदर जो हम लोग को chief information commissioner देखने को मिलते है और information commissioners देखने को मिलते है उनकी salary equivalent होगी central election commission की मला है उनके equivalent हम लोग को देखने को मिलेगा यानिकि जितने भी central chief election commissioner होते हैं और election commissioners होते हैं तो उनकी जितनी salary होती है उतनी ही salary central information commissions के officials की होगी, यानि की chief information commissioner और information commissioners के equivalent होगी, तो ये पहले हुआ करता था, अब इसको हटा दिया गया, अब salary और allowances जो होगा in officers का, वो central government decide करेगी, ठीक है, तो ये चीज आपको थोड़ी सी पता होने चाहिए, salary के अंदर जो deduction होते हैं, तो उसको जो हटा दिया गया, salary के अंदर के deduction को, तो सिर्फ इंतीसी चीज आपको पता होने चाहिए, various deduction वगएर हम लोग को salary के अंदर देखने को मिलते थे, तो वो इतना important नहीं आपके लिए याद रखना, बट ये दो चीज जो है, वो आपके लिए थोड़ा सा जानना ज़रूरी था कि 2005 के जो कानून जो था, उसके अंदर क्या चीजे थी और क्या changes वो इस नए कानून में हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, यानि कि जो amendment बिल जो आया है, उसमें हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, जो world cotton day कब observe किया जाता है, तो याद रखना 7 October 2020 को अभी recently observe किया गया था और हर साल 7 October को ये observe किया जाता है और ये दूसरा हम लोग को world cotton day देखने को मिल रहे हैं, पिछले साल ही 2019 में ही ये शुरू किया गया था, world cotton day को मनाना, actually में हुआ क्या था world trade organization में हम लोग को देखने को मिल था, कि 4 countries जिनको cotton 4 के नाम से जाना या रहा है ये 4 countries जो है, इनका नाम क्या है, बैनिन, बुर्कीना फासो, चाड और माली अब फटाक से मैं आपको tasks देना हूँ आपके दीवार में, जो आप जहाबर आप पढ़ाई करते हो वहाबर दीवार में एक world map तो हो गई ही बड़ा सा, अगर नहीं है तो चपका लेना तुर्ण लाकर, ठीक है जाओ जल्दी world map के पास जाओ, और फटा-फट ये 4 countries को locate करो, ठीक है कि जो cotton industry जो है, और cotton trade जो है, उसमें reform लाना चाहिए जो भी problems, जो भी issues cotton industry phase कर रही है उनको tackle किया जाए, क्योंकि cotton जो है guys, एक ऐसी चीज हम लोग को देखने को मिलती है, जिससे की काफी सारे farmers की livelihood dependent रहती है, यानि की काफी सारे farmers जो है, उनका जो जीवन है इस cotton के करना, cotton की खेती के करना, कपास की खेती के करना जो है वो चलता है, और काफी सारी industry भी इससे associated, हम लोग को देखने को मिलती है, तो यहाँ पर यही जीज़ कही गई, कि जितने भी issues है, cotton industry से related और जो cotton trade का जो reform है वो किया जाए, तो उसके बारे में यहाँ पर चर्चा की गई, concern जो है, वो raised किया इन चार countries ने, तो इसी दिए इनको cotton 4 के नाम से यह initiative को जाना जाता है ठीक है, और उसी समय यह world cotton day जो है वो लेकर आये थे यह, यह गोशित किया था कि world cotton day, 7 October को observe किया जाएगा तो इसके बारे में एक अच्छा आपको idea होना चाहिए, और objective यही था यहाँ पर, कि पहले तो जो cotton की जो importance है उसको recognize करना, कि 75 से जादा countries, 5 continents के अंदर यह cotton का जहाँ पर cultivation होता है और cotton के कारणा जो है, वो कपड़े हम लोग पहनते है न, तो यह पूरी ओपर उपर उचीज, कितने सारे लोग इसकी ओबर dependent है, तो job creation यह करती है, तो इसलिए cotton is very important, तो उसी को लेकर यह पूरा यहाँ पर हम लोग को discussion वगरा देखने को मिला था, और उसी समय पर यह world cotton day जो है, वो decide किया गया, कस्तूरी cotton बहुत जादे important है, यह अभी लोग आपको दिखाई दे रहा है, यह अभी logo release हुआ है, पहला brand और logo, Indian cotton का, यह launch हुआ है, जिसको हम लोग कस्तूरी cotton के नाम से जान रहे हैं, इसको ministry of textiles के दौरा launch किया गया है, अब से India का जो premium cotton है, उसको कस्तूरी cotton के नाम से जाना जाएगा, कस्तूरी कपास के नाम से जाना जाएगा, बहुत important है, प्रिलिम्स पर आ सकता है, याद रखिएगा, और यह world cotton day के दिन launch किया गया था, यह logo और यह brand, cotton के बारे में कुछ common facts हम लोग जानते हैं, पहले तो यह principal commercial crop है हमारी country का, आप सभी लोग जानते हैं commercial crop, इसके लावा 6 million के आसपास cotton farmers को इससे benefit मिलता है, यह कि 60 lakh के आसपास cotton कपास की खेती करने वाले जो किसान है, उनको इससे benefit मिलता है, उनका जो पूरा livelihood है, वो उसी के उपर based, इसी के उपर dependent cotton के उपर हम लोग को देखने को बलता है, और India बहुत important, second largest cotton producer है, my question for you is, largest cotton producer कौन है, फटाक से नीचे comment box पर answer लिखकर बदाईए, कि पूरे दुनिया में सबसे यादा production cotton का किस country में होता है, दूसरे इंडिया पर होता है, पहले का आपको बताना है, और सबसे बड़े consumer है हम लोग cotton के पूरी दुनिया के अदर, सुरी, पूरी दुनिया में हम लोग सबसे यादा consume करते है cotton को, इसके अलाबा, एक mobile application भी है, जिसका नाम है cotton alley, ये develop किया था, cotton corporation of India के दौरा, CCI के दौरा, जो की latest news प्रोवाइट कराएगी, weather condition, crop situation और best farm practices related की, weather कैसा आ रहा है, तो farmers को basically ये मदद करेगी, जिससे की वो better तरीके से cotton crop जो है, वो cultivate कर सकें, तो ये चीज़े है, इसके आपको आइडिया होना चाहिए, आपको जानका रही होनी चाहिए, अब यहाँ पर बात हो रही है, new development bank के बारे में, नाम से रहा है development bank, तो obvious ही बात है कि ये bank जो है, वो developmental activities के लिए, loans वगर offer करेगा, help करेगा, right, development यानि कि infrastructure activities हो गई, right, तो इसी से आपको एक concept तो clear हो गया, new development bank का, Asian development bank के बारे में कली आपको याद रहोगा, अपने डिसकस किया था, पढ़ा था, तो आज हम लोग new development bank के बारे में चर्चा कर रहे है, ये bank किसके दोरा operate किया जाता है, BRICS countries के दोरा, BRICS यानि कि Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये 5 countries के दोरा है, ये bank operate किया जाता है, और ये idea इस bank का सामने आया, 5th BRICS summit में, जो की Durban South Africa में हम लोग को देखने को मिली थी, 2013 में, 2013 में इसका idea emerge हुआ, कि एक इस प्रकार का bank बनाना चाहिए, जो की ये 5 countries को emerging economies हैं, इनको support कर सके, उसके बाद, next year, 2014 में इस bank को establish कर दिया, ब्राजील के अंदर जब छटी BRICS summit हम लोग को देखने को मिली थी, उस समय इसको establish कर दिया गया, ये topic bank का news में क्यों हम लोग को देखने को मिल रहा है, क्योंकि इंडिया के अंदर 741 million US dollar infrastructure projects के लिए ये provide कराएगा, और headquarter इस bank का कहा पर है, याद रखना शंगाई, चाइना में इस bank का headquarter हम लोग को देखने को मिलता है, इस bank के अंदर जो members होते हैं, यानि कि ये जो 5 countries हैं, तो इन countries के पास voting power किस country के पास कितनी जाए हैं, जैसे कि अपनने कली चर्चा करी थी Asian Development Bank में, कि और World Bank में भी same equally, जैसे हम लोग World Bank के अगर बात करें, तो World Bank के अंदर और Asian Development Bank के अंदर voting structure कैसा होता है, जैसे कि ये 5, मालने थे 5 members हैं, ठीक है, इन 5 members ने जितना पैसा उस bank में invest किया होगा, डाला होगा, उसका subscription capital जितना रखा होगा उस bank के अंदर, यहाँ पर voting power equal है, तो यहाँ रखना, New Development Bank में voting power equal है, World Bank में unequal है, वो capital के अंदर बेस्ट होती है, same Asian Development Bank के अंदर भी capital के अंदर बेस्ट ही, capital subscription के अंदर बेस्ट ही, voting power जो है, वो तै की जाती है, बड़ यहाँ पर equal है, बहुत important point है, प्रिलिफ्स पर आ सकता है, तो यहाँ की voting power equal है, equal voting है, World Bank और Asian Development Bank की तरह बिल्कुल भी नहीं, कली मैंने आपको discuss किया था, यहाँ पर veto power भी नहीं है, अब veto power का मतलब क्या होता है, मैं आपको easy तरीके समझाता हूँ, जैसे कि आप यह देखो, फिक है, एक, दो, तीन, यह तीन लोग है, अब इन तीन लोगों मेंसे, एक को इधा जाना है, और एक को इधा जाना है, पिक है, आप कौन किधा जाएगा, तो यह कैसे decide होगा, तो थो नहीं तेनों ने भुनाना चलो voting करते हैं, फिक है, अगर अगर वोटिंग करने के मतलब हम क्या आप सोचते हैं कि मिजॉरिटी इसकी होगी तो उसकी जीत होगी ठीक है जैसे कि ये दोनों लोग है वो इस तरफ जाना चाहरा है ठीक है इन दोनों ने वोटिंग करती है इधर जाना है तो ऐसा नहीं कि इधर जाएंगे वो decision lapse हो जाएगा ये दोनों यहीं पर खड़ रहेंगे यानि कि तीनों यहीं खड़ रहेंगे जैसे कि P5 countries में अब लोग को देखने को मलता है P5 nations जो है उनके दास veto power है कि कोई भी decision होता है उन 5 countries में कोई भी अगर country अगर veto power को जो है अपना use कर लेती है तो वो जो भी decision होता है वो lapse हो जाता है तो veto power का मतलब यह होता है कि सभी की सहमती होनी चाहिए ठीक है सभी अगर चाहेंगे तभी कोई decision जो है वो agree किया जाएगा वरना वो decision lapse हो जाएगा तो यह veto powers में होता है पर यहाँ पर कोई भी ऐसी veto power नहीं है यह majority के अगर बेस यह decision ले सकते है तो यह भी concept आप अच्छे से clear रखिएगा इसके लाब एक और important चीज़ की जो new development bank है इसको observer status भी मिला हुआ है 2018 में United Nation General Assembly का तो यह चीज़ भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए और यह bank किसकी मदद करता है तो obvious ही बात है कि Bricks Country का यह bank है तो Brick Country की ही मदद करेगा Bricks Country में ही इस bank के थूँ पैसा provide किया जाएगा तो यह चीज़ आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके लाबा कैसी मदद होती है Financial और Developmental Development नाम सीज़न में आ रहा है जैसे की Infrastructure Project होगा है तो इस प्रकार की मदद जो है वो इस bank के थूँ हम लोग को देखने को मिलती है यह था पूरा overall topic New Development Bank से related और इतनी ही information sufficient है जो कि आपको पता होनी चाहिए अब इस news की बात करें गई तो बिहार Assembly Election 2020 इस महिने के end में शुरू हो जाएंगे और उमीद की जारी है कि यहाँ पर बहुत सारे अब ऐसे symbols हम लोग को party के देखने को मिलेंगे तो यह party symbols से related यह topic है चुनाव चिनों से related है हम लोग को topic देखने को मिल रहा है और यह party के जो चिन वगेरा होते है जो हम लोग को देखने को मिलते है अब सबसे पहली चीज़ तो इस प्रकार के जो symbols होते है उनकी क्या आवशक्ता होती है तो नॉर्मल सी वादे काई आपन ये party के चिन को देख करें जो voters है ये party के चिन को देखकर उनके लिए easy हो जाता है ये पता लगाना कि ये फलाना जो symbol है वो किस party का है पार्टी को recognize करने के लिए ये symbol जो है वो बनाया जाते है first point simple है तो ये बस पता होना चीज़ आपको और अलड़ी पता ही है अपन लोगोटी है दूसरा ये है कि ये unrecognized parties जो होती है ग्यायर मान्यता प्राबदल जो होते है और स्वतंत्र उमीदवार जिसको निर्दल भी हम लोग कहते हैं निर्दल लड़ते हैं कुछ लोग election वगरा निर्दलिया election लड़ते हैं सब बोलते हैं हम लोग जो independent candidates होते हैं तो उनको एक दूसरे से अलग करने में मदद करते हैं ये symbols तो यह वाली चीज बस आपको पता होनी चाहिए अब गईस आप देखिए यहाँ पर मुझे आपको theory से समझाना important है आपकी understanding को build up करने के लिए तो वहाँ पर मैंने theory रखी है बट जहाँ पर theory की आवशक्ता नहीं है सिर्फ आपके concepts को build करना है अगर मुझे तो फिर मैं वहाँ पर कोशिश करिए कि theory ना रखो और मेरा focus यही कि मैं कम से कम आपके सामने theory लेकर theory रखो जिससे कि आप जादर से जादर जो है वह चीजों को graphs कर पाऊ ठीक है जैसे कि movie होती है यह movie जो है आप एक बार देखते हो तो बहुत समय तक movie आपके दिमाग में रहती है क्यों क्योंकि आप सामने देखते हो चीजों को तो मैं वहीं चाहता हूँ कि current effects आप पढ़ो अब होता है जैसी कल को आप IPS या IS बन जाओगे collector बन जाओगे आप एक hotel पर regularly visit करते हो आप hotel का मालिक जो होगा वो पता है कि है यह तो collector सवार है तो आपके time के according वो आपकी जो favorite seat है वो वहाँ पर किसी को बैटने नहीं देगा तो आपके लिए वो favorite seat आपके time पर reserve हो जाएग तो basically मोटे मोटे तौर पर अगर मैं आपको समझाओ तो जितनी भी जो recognized political parties होती है उनके जो symbols होते है वो reserved होते है तो 8 हमारी national political parties है और 64 state parties है जिनके symbols reserved है इसके लावा free symbols होते है नहीं कि कोई भी particular party इन symbols का उपयोग कर सकती जो की unrecognized regional parties होती है तो यह basically हजारों की संख्या मे हम लोग को देखने को मिलती है यह parties वगेरा जो की free symbols का उपयोग कर सकती है और election commission ने option रखा कि इसके पास 200 ऐसे symbols है जिनका उपयोग political party कर सकती है ठीके 200 symbols ठीके के आजपल इतना इनका भंडार हम लोग को देखने को मिलता है election commission के पास अब यह symbols हो है वो कैसे allot किये जाते है parties को तो जो guidelines हम लोग को देखने को मिलती है उसके अधार पर symbols जो है वो party या candidate को election commission provide कराती है first point यह याद रखना दूसरा point किस क्या process होती है पूरी तो जो party या candidate है इसको election commission ने जो यह 200 की list बताई दी न मैंने भी आपको बता है nearly 200 हम लोग को देखने को मिलता है free symbols होते है तो election commission की यह 200 की list है इन 200 की list में एक political party या candidate को total 3 symbols निकाल के रखने होते है ठीक है तीन choose करने होते है और 3 मैंसे 3 choose करने के बाद यह election commission को देती है और election commission इन 3 मैंसे एक symbol को जो है यह party को allot कर देते है और यह symbols का allotment होता है यह first come first serve basis के उपर होता है पहले आओ पहले पाओ basis के उप जिलता है तो यह वाला provision आपको बता होना चाहिए इसके लाबा अगर कोई recognized political party जैसे कि एक political party है अब यह political party जो है वो दो में अगर split हो जाती है आपको बदा होगा split होती है political parties है तो एक political party जब दो में split होती है तो उस बीच कौन सी political party को कौन सा symbol मिलेगा यह भी decide करने वाली ज reservation and allotment order 1968 यह power देता है election commission को कि election commission political parties को recognize कर सकते हैं और इनको symbols allot कर सकते हैं और इसके paragraph 15 में भी लिखा है कि कोई भी अगर dispute होता है political parties के बीच में तो वो disputes पर final जो authority होगी DCN देने वाली वो election commission होगी और इसी चीज़ को 1971 में एक बार challenge किया था सादीक अली and others versus election commission of India हाला कि case is not important तो उससे में भी honorable supreme court ने इस चीज़ पर हामी भरी थी कि election commission ही final authority DCN making authority होनी चाहिए ठीक है और हम लोग को देखने को मिलती है तो इस चीज़ के बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए और यह था पूरा oral topic जिसके बारे में अपने discuss किया अब इस news में बात हो रही है गु Disturb Area Act के नाम से जाना जाता है इस बिल का पूरा नाम पहले में आपको अधायता हूँ दा गुजराग प्रोहिबिशन ओफ ट्रांसफर ओफ इम्मोविबल प्रोपर्टी एंड प्रोविजन फॉर्टिक्शन ओफ टेनेंट्स फ्रॉम एविक्शन फ्रॉम प्रिमाइसे इन Areas Act 1991 ये कानुन क्या कह रहा है तो उसको इजी तरीके से कानुन के नाम से ही समझा जेता हूँ आपको इम्मोविबल प्रोपर्टी कौन सी होती है जैसे कि ये घर ठीक है ये घर है एक व्यक्ति इस घर को दूसरे व्यक्ति को नहीं बेच सकता और कहां पर होगा घर तो ऐसा ऐसा प्रोविजन आएगा तो ये डिस्टरब्ड एरिया में होगा घर तो ऐसा प्रोविजन आएगा यानि कि आज की रेट में आप जिस भी छेतर पर रह रहे हो और अगर आप डिस्टरब एरिया पर नहीं रह रहे हो तो आप अपने घर को अपनी मनमर्जी के तहत किसी को property को और दूसरा provision कि इनके लिए tenants, tenants कौन होते हैं, किरायदार होते हैं, किरायदार के protection के लिए कि कुन को कहीं disturbed area से निकाला तो नहीं जा रहा, भगाया तो नहीं जा रहा, तो उसको लेकर ये कानून लाए गया था, अब सबसे पहली concept आपको ये clear करना चाहिए disturbed area कौन से areas होते हैं? तो guys ऐसे area जहाँ पर दंगे फसाद होने की history होती, यानि कि ऐसे areas पर past में history में दंगे वगेरा हुए हो, तो ऐसे areas होते हैं वो disturbed area जो है, वो किसके दोरा choose किये जाते हैं? यानि कि यह फ़लाना area जो है वो disturbed area होगा तो आने वाले समय पे जब आप collector बनोगे तब आप अपनी district के अंदर एक किसी भी area को घोशित कर सकते हो as a disturbed area किस चीज को देखते होए कि past में अगर उस छेत्र पर अगर दंगे हुए है और regularly उस छेत्र पर दंगे जैसी इस्तिती बनती रहती है तब वो छे आप collector की post पे होगे तब आप एक छेत्र को जो है वो disturbed area घोशित कर सकते हैं तो याद रखीगा disturb area at के तहट एक collector जो होते हैं वो decide कर सकते हैं कि कौन सा area एक city के अंदर एक town के अंदर disturb area जो होगा तो यह understanding एक अच्छी create करना अच्छा अब इन्होंने घोशित कर दिया फिर क् जोशित करने के बाद जो भी immovable property का जो transfer होता है वो तभी possible होगा जब आप collector बनोगे और आप उस दस्तावेच पर उस application पर sign करोगे तभी यह चीज पॉसिबल होगी और जो पूरा एफिडेमिट होता है दस्तावेच जो हम लोग को देखने को मिलता है उस दस्तावेच में पूरी information होती है बायर की भी और seller की भी पूरी information और दोनों ही agree करते हैं कि इन दोनों को fair price मिला हुआ है यानि कि science art amount मिल चुका है और ये दोनों अपनी मर्जी से ही अपनी सहमती से ही घर बेचने के लिए इनके ओपर कोई दबाब नहीं दिया जा रहा है घर बेचने के देखो क्या होता है कि कही पर दंगे हुए होते हैं और communal दंगों की बात हो रही है धर्म के आधार पर दंगों की बात हो रही है जैसे कि एक common चलता हुआ example हिंदू-Muslim की अगर हम लोग बात करें तो हिंदू-Muslim धर्म के बीच में ये लड़ाई हम लोग को देखने को मिल र रहे तो ये गुंडे वगिर आये धर्म A के और इन्होंने जो है वो इसको निकाल दिया B को ठीक है B को बोला हटा हो यहां से और क्या किया कब्जा कर लिया इसकी property पे और उसको forcefully जो है अपनी property बेचने पर मजबूर किया तो ऐसी चीज होती है जिससे कि हाबर इस चेज़ और अपसे जो पीड़त व्यक्ति जो है ना तो वो collector के आदेश के खिलाफ भी जा सकते हैं राजसरकार के पास अपनी appeal दायर कर सकते हैं तो पहले appellate system नहीं था पहले जो collector जो थे वो राजा थे तो आज भी आप भी बन जाओगे राजा ही होगे पूरी चीज आपके control में ह honorable precedence ascent दिया है तो उस latest event में क्या चीजों के बारे में बात की जा रही है तो सबसे पहली चीज तो polarization नहीं होगा polarization को stop किया गया है polarization का मतलब यही होता है जो मैं भी आपको समयाने की कोशिश कर रहा था कि एक छेत पर जब groups वगएरा जो हम लोग को देखने को बलते हैं तो ए प्रकार की activity को stop करना है और check करते रहना है समय समय पर demographic imbalance यानि कि उस छेत पर मलब किस community के किस religion के लोग रह रहे कई imbalance तो नहीं हो रहा है तो उस चीज को check करते रहना है और act ने ban क्या किया sale of property वो मैंने भी आपको समया है कि एक धर्म का व्यक्ति एक religious community का व्यक्ति दूसरे religious community के व्यक्ति को property transfer नहीं कर सकते हैं और हाँ अगर उनको करनी है तो पहले उनको district collector के approval की आवशकता होगी और district collector ने अगर मना कर दिया अगर district collector को शक हुआ लगा किया रहे सामने वाला व् वो मलब pressure create कर रहा है अगर कहीं से भी थोड़ी चिंता होगी देखो कहीं बार ऐसा भी होता है कि आपको आपके सामने जवाब officer बनोंगे आपके सामने दो लोग आएंगे और आपको देखकर ऐसा लगए कि यार ये दोनों जो हैं मलब genuine है यार कि वो अपनी मर्जी से काम कर होगे कि घर के आसपस ये पता लगाने के लिए कि जाओ पता लगाओ पाच दिन का समय है पता लगा कि आईए जाईए कि कहीं pressure तुर की रेट नहीं कर रही मलब एक party दूसरी party के उपर है ना तो आपके orders पर कुछ civil dress में कुछ official जो है वजाएंगे देखके आएंगे और उस collector उनकी जाज के बाद ही एक धर्म का व्यक्ति दूसरे धर्म के व्यक्ति को property transfer कर सकता है कहाँ पर disturbed area पर तो यह जीज़ याद रखना यहाँ पर लोगों को रोका जाता है कि disturbed area के अंदर वो illegal तरीके से property जो है वो नहीं लेंगे और यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति ऐसा illegal तर value जो है वो हाई हो जैसे कि मान की दिलोगा एक property अगर एक करोड की है ठीक है और यहाँ पर fine कितना लिखा हुआ है एक लाख लिखा हुआ है but property एक करोड की यानि कि property की value पर 10% यानि की 10 लाख रुपे तो कितना पे करना पड़ेगा जो भी इस कानून का उलंगर करता है 10 ला state government को राजय सरकार को भी वो देता है power देता है कि राजय सरकार monitoring and advisory committee जो है वो बिठाएगी establish करेगी और यह monitoring and advisory committee जो होगी वो demographic structure को देखेगी disturb area के अंदर कैसा demographic structure है यानि कि उस शेत्र पर किस-किस धर्म के लोग रह रहे हैं तो यह पूरी चीज यानि कि उसकी एक report तयार करने के लिए और monitor करने के लिए क्या चल रहा है कहीं किसी को पर दबाव तो नहीं दिया जा रहा है एक community का दबाव दूसरी community के उपर तो नहीं help करेगी किसी भी area को disturb area declare करने के लिए यानि कि अगर कोई भी area को अगर disturb area declare करना है तो उस पर advice देने के लिए एक SIT special investigation team जो है वो तयार की जा रही है यानि कि state government तयार करेगी इस amendment के तहित तो यह पूरी जीज़ा है जिसके बारे में एक अच्छी आपको जानकारी होनी शाह प्लांत है कि यह फलाना term अभी recently news में था क्या है यह अपको यह photo में क्या दिखाई दे रहा है अपको photo में यह diagram में आप देखो ऊपर plants है और नीचे मचलिया यह देखो यह असली photo यह नीचे मचलिया ऊपर plant हम लोग को नजर आ रहा है देखने को मिल रहा है इस photo में इस diagram मे नीचे में वो मचलियों के बज़वापिस आ रहा है तो यानि कि एक ऐसा system जिसके तहट मचली और plants के बीच में एक relations हम लोग को देखने को मिलते हैं यहाँ पर मचली क्या करती है मचली खराब पानी जो है वो provide कराती है plants को तो यह fertilizer के तौर पर हम लोग को देखने को मिलता ह अब मचली का जो खराब पानी होता है तो यह जब ऊपर जाएगा तो यह plant के लिए fertilizer का role play करेगा जैसे कि plant जो है वो healthy रहेंगे और plant पानी को क्या करेंगे? plant पानी को clean कर देंगे plants जो है वो nutrients absorb कर देंगे पानी में से और उस पानी को filter कर देंगे clean कर देंगे और filter कर गे पानी जो है वो पस मचली के पास चला जाएगा तो यह इस प्रकार की एक environment friendly technique जो है वो चल रही है आगस की rate में तो जिसके एक आपको idea होना चाहिए जिसको अपर बोलते है aquaponics कभी कभी इससे related direct questions पूछे आपसे जा सकते हैं चीक है अब बात हो रही है earth short price के बारे में तो यह एक award है price है जो भी विजेता होते हैं उनको price मिलता है award मिलता है यहाँ पर किनको award मिलेगा यह तो देखिए गाईस जो भी particular startup enterprise individual organization कोई भी अगर उनके पास कोई एक ऐसा idea है ऐसा plan है जिसके तहरे जो problems आज की rate में हम लोग को देखने को मिल रही है environmental और climate crisis वाली problem यानि कि climate change की जो problem है और आने वाले next 10 years की जो problems हम लोग को देखने को मिलती है आने वाले समय के आज की rate including यानिकी next 10 years यानिकी including this year also तो next 10 10 years की जो भी problems हम लोग को ऐसी देखने को मिलती है environment से related या climate change से related climate crisis से related तो ऐसी problem का solution अगर किसी startup किसी enterprise individual या organization के पास होता है तो उन problem को solve करने के लिए वो जो भी equipment सेयार करते हैं या जो भी particular उनका solution होता है तो उस पर fund provide कराने को लेकर ये award हम लोग को देखने को मिलता है जो भी best ऐसा organization enterprise startup या individual है जिसके पास best to best solution है आने वाले 10 सालों में जो भी climate change के जो issues हम लोग को देखने को मिलेंगे climate crisis देखने को बलेंगे environment की problem देखने को मिलेंगे तो उनको tackle कर जो भी ऐसा जो solution है वो tackle कर सकेगा तो उस solution पर ये investment जो हो किया जाएगी ये funding जो हो की जाएगी इनके द्वारा Prince William और the Royal Foundation के द्वारा तो इन्होंने ही launch किया है इस particular award को इस price को जहाँ पर 65 million US dollar की funding प्रोवाइड की जाएगी solution के लिए या फिर 50 million pound की funding प्रोवाइड की जाएगी solution लिए इसको बता है मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत confusion आप में अभी आया होगा तो उसको मैं पूरी तरह से clear करते हूँ जैसे कि आप जो है इस idea को जो है वो बताए इनको प्रिंस विलियम और the royal foundation को अब इनको आपका idea बहुत पसंद आए तो यह क्या करेंगे कि आपका जो यह idea है यानि कि आपका जो यह startup है जिसके तहट आपने यह innovative idea जो है वो ढूना है निकाला है तो इस idea को real time basis पर और इसका mass production करने के लिए यह आपको funding में देंगे तो यह चीज है इस price के अंदर और कुछ नहीं जिसका अच्छा idea आपको होना चाहिए अब इस price में यह भी याद रखना है कि 5 challenges जो हम लोग को आज की rate में देखने को बिलते हैं तो उसी के इर्दगिर्द ही जो है वो solution होना चाहिए यह जो challenges है जो आज की rate के जैसे कि हमें हमारी जो nature है उसको उसकी रक्षा करना है उसको restore करना है उसका production करना है इसके लाब हवा जो है वो clean होनी चाहिए तीसरी चीज हमारे ocean को हम लोग को revive करना है क्योंकि ocean pollution हम लोग को बहुत जादे देखने को मिलता है चौथा waste free world बनाना है आज की rate में वेस्टेज वगरा जो हम लोग को garbage वगरा आप लोग को देखने को मिलता है तो waste free world इस waste free में electronic garbage भी जो है वो included हो सकते है साथ ही साथ हमें अपने climate को सही करना है जो changes आगा है जैसे की carbon dioxide के emission की जो आने भी आपको बात करी तो यह तो यह पाथ चीज़े हैं इसी के इर्दगेर्धी solution वह होना चाहिए यानि कि यह तो challenges है पाथ challenges में आप कोई भी challenge वह उठाओ और और directly भी नहीं यानि कि इस से related भी अगर कोई issues जो हम लोग को देखने को मिल रहें तो उसको भी accept किया जा सकता है तो यह पाथ चुरौती हो जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए ठीक है यह price किनको मिल सकता है किसी को भी यह price म आली अब यह device पूरे दुनिया वर में हम लोग को भेजनी है इसका आपको production कराना है तो obvious ही बात है कि इसका जब mass production होगा तो उसके लिए obvious ही बात है पैसा तो लग नहीं investment तो यहां से आएगी funding ठीक है तो यह चीज़ आप लोग को पता होनी चाहिए तो यह था पूरा oral topic is related अब next topic में बताया रहा है कि हमारी जो union home ministry है इनोंने सभी NGO से कहा है कि वो अब state bank of India की new Delhi branch में अपना account खोलने अगर उनको foreign contribution regulation act के तहत foreign contribution बुलवाना है तो तो देखो foreign contribution regulation act क्या होता है तो इसके बार में अगर आपको पूरा detail में समझना है अगर आपने नहीं समझा है तो 9 September 2020 के lecture में चले आना आप और 16 मिनिट 38 सेकंड पर यह पूरा topic में आपको explain करा है हुआ है ठीक है तो इस topic को जरूर देख लेना बहुत important topic लगादार news में आ रहा है यह topic क्या कह रहा है यह topic जो news में वो क्या कह रहा है तो कोई भी NGO पहले NGO जो है वो अपने किसी भी यानि कि NGO है उनको अपना खाता खुलवाना पड़ेगा SBI की New Delhi ब्रांच में और वही पर ही पूरा जितना पैसा होगा foreign contribution वो सिर्फ उसी ब्रांच पर आएगा तो यह better monitoring purpose के लिए चीज जो है वो की गई क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि NGO जो है जो पैसा बलवारी है जो contribution इनके पास पढ़ना है यह topic भी 19 अगस 2020 को cover कराया हुआ है 56 मिनिट पे आप जाओगे इस वीडियो के तो आपको यह fly ash वाला topic मिल जागा है बहुत important topic ज़रूर देख लेना fly ash ते related direct question इस बार के UPSC civil services में भी आपसे पूछेगा है ठीक है तो वो ज़रूर देख लेना पर जाकर अभी यह topic news में क्यों था fly ash का तो NTPC limited जो है जो की ministry of power के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है तो इन्होंने शुरू कर दिया है जितनी भी cement manufacturers जो हम लोग को हमारी country में देखने को मिलते है तो उनके साथ collaborate करना शुरू कर दिया है अब NTPC क्या करेगी यह जो cement industry है इनको यह fly ash provide कराएगी जो भी fly ash वगएर हम लोग को देखने को मिलती है तो वो provide कराएगी cement industry को और हमने अलरड़ी पढ़ा हुआ है इस fly ash का topic जब आप पढ़ोगे तो आप अलरड़ी समझ जाओगे और जिन students ने पढ़ा हुए अलरड़ी तो उनको पता लग गया होगी cement industry में इसका स cement बना सकते हो जो यह fly ash मतलब यह राक होती है जो जब koila जल जाता है तो उसके बाद क्या बचता है ash बचता है तो वैसे ही manufacturing industries बगएर जितनी भी हम लोग को देखने को मिलती है तो वहाँ से जो यह धुआ बगएरा निकलता है तो उसके साथ यह ash बगएरा भी जो है यह release हो तो यह topic था इसके बारे में अब next topic की चर्चा करें यहाँ बात हो रही है देखो नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए tech for travels यानि कि tribal लोग जो है उनको हम लोग IT से information technology से अफगत कराएंगे उनमें soft skills develop करेंगे entrepreneurship development उनका होगा right business development होगा तो यह पूरी चीज जो हो रही है वो एक initiative के तहत हो रही है जिसका नाम है tech for tribal initiative इस initiative का main aim main purpose है कि tribal जो है उनको advance बनाना right उनके अंदर development करना various skills जो है वो inculgate करना उनमें right तो यह tech for tribal का initiative हम लोग को देखने को बता है इस initiative को शुरू किया है launch किया है Trifet के दोरा IIT कानपूर के दोरा 36 गड minor forest produce federation के दोरा right तो Tr Trifet यहाँ पर involved है तो obvious ही बात है Trifet जहाँ पर भी involved होती है Trifet का main purpose यह होता है कि tribal का development करना उनके livelihood जो है वो enhance बढ़िया हो उनका livelihood उनका जीवन अच्छा हो उनके पास income आए और Trifet कैसे income लेकर आती है tribal people के पास तो tribal लोग के जितने भी products होते हैं अब आपको बता हो guys कि tribes जंगलों में हम लोग को देखने को मिलती है और जंगलों में घूम घूम कर वो बहुत सारे जो one के जो forest के जो products होते हैं उनको collect करती है अब forest की जो products होते हैं जिसमें बहुत सारे products यहाँ पर शामिल होते हैं जैसे कि खाने भीने के material कुछ जड़ी बूटी हो गई तो बहु वैसी चीजे भी वैसी चीजे भी travel groups जो है वो बनाकर हमें provide कराते हैं और ये किसके थूरू provide कराते हैं trifet की थूरू provide कराते हैं मैं आपको बता रहता है trifet का काम ही है होता है कि जितने भी ये जो प्रड़क्स वगएर जो विकास केंद्र के अंदर हम लोग को देखने को मलती है तो ये self help groups जो है वो various support जो है provide कराएंगे travel groups का उनके अंदर various skills वगएरा जो है वो develop करेंगे अब दूसरा जो topic आपका वो है वंधन विकास केंद्र है ठीक है तो ये भी आपको समझना जरूरी है तो पहले तो वंधन विकास केंद्र क्या है गईस तो ये जन जाती है मामलो के मंत्राले के तहट जो trifet आता है trifet ने अभी focus किया कि ये 1200 वंधन विकास केंद्र जो है उसकी स्थापना करेगा और कर रहा है ये 28 राजियो में साड़े 3 लाग से जादा जो है आदिवासिया इसमें मौझूद है यानि कि इस केंद्र में हम लोग को देखने को मिल रहे हैं और जो की क्या करते हैं जिनका का विकास केंद्र के अंदर 15 self-help group हैं जिनमें हर एक self-help group में 20 आदिवासी हम लोग को देखने को मिलता है ठीक है तो ऐसे वंधन विकास केंद्र 1200 से ज्यादा जो है वो create करने का main focus trifet का हम लोग को देखने को मिलता है ठीक है यहां तक बाते clear तो इस प्रकार से ये पूरा operation जल फोकस करता है जो ट्राइबल्स के development के फोकस करता है कैसे उनका development होगा कि वो forest के वन के produce को जो है वो gather करेंगे collect करेंगे और उसको देंगे जिससे कि उनकी marketing होगी तो उनका क्या आएगा धन आएगा पैसा आएगा ऐसी भी चीज़े आप अपने mind में clear करो और इस initiative का main purpose क्या ह यह minor forest produce उसको basically promote करना कि marketing उसकी करना जैसे कि वो बिके और जहाँ स्यदा development हो ट्राइबल गैदरर्स का और आटिशन का development कैसे होगा जब उनके अस पैसा आएगा तो यह चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है तो grassroot level पर यह minor forest produce हो है वो हम लोग को देखने को मिलता है और उस परसेंट तक हो जाएगा तो यहली चीज़ है इसका एक idea होना चाहिए और आपको अगर detail में trifet के बारे में पढ़ना है तो मैंने आपको 11 अगस 2020 को पढ़ाया हुआ है आप इस वीडियो पे जाकर 11 अगस्त के 7 मिनट 20 सेकंड पे आप जाएगे तो आपको यह trifet का topic मिल जा देगा अभी जाना नहीं है मैं आपको general studies के topics as a homework दे रहा हूँ प्लस एक main answer writing का question आपके सामने दे रहा हूँ तो पहला जो आपका question है वो है central information commission के बारे में आपको पढ़ना है homework यह लक्षमी कान quality की book में आपको मिल जाएगा आपको एक और यह paper 2 का है पहला topic आपका पढ़ इंडिया मैप को और इंडिया मैप के अंदर चुसुल वैली रिजांग ला और पैंगोंग लेक यह पूरी चीज में आपको अल्रेडी past lectures में cover करा चुका हूँ इनको आप locate करो ठीक कहा पर है नक्षे में इसके लाबा electronic vaccine intelligence network क्या होता है तो इसके बार में 6 August 2020 को मेरे पढ़ हैं और अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो नीचे comment box पर लिख देना sir homework done मुझे पता लग जाएगा आपने homework complete कर लिया है अब बात करें आपके means के question की तो आपका means का question यह आपके सामने है explain the structure and function of national commission for schedule tribes in India 120 word में लिखना है जो हमारी जो schedule tribes in India के अंदर उनका structure कैसा है और वो किस प complete होने में एक घंटा लगना चाहिए अभी के लिए तो आप बोलोगे सर एक घंटे में अभी एक घंटे में question लिखेंगे तो exam के दिन क्या होगा भी आप practice कर रहे हो यार exam के दिन तो 7 minute के अंदर अंदर आपके question complete हो जाना चाहिए 7 minute और practice होगी वो आपकी धीरे-धीरे करके मैंने एक घंटा इस लिए बोला क्योंकि मैं चाहरा हूं कि आप अपना answer best लिखें ऐसा नहीं कि पैन उठाकर लिखना शुरू कर दिया जो पता है best बनाओं क्योंकि आज best answer लिखने की कोशिश करोगे आज best points collect करोगे तब जाकर वो best points जवाब यहाँ पर अपने mains वाले दि है ठीक है और यह mains का answer आपको कहाँ पर post करना है तो telegram पर अपना एक channel है current affairs by कमलाक्ष जहा इस channel को आप join करेंगे तो आपको नीचे देखिएगा जहाँ पर type करते है न टाइप करने को तो आपको यहाँ पर कही पर नीचे जहाँ पर type करते हैं आपको discussion group करके लिखा होगा discussion क पर क्लिक कर लेना तो आपके सामने group खुल जाएगा इसका नाम होगा chat like bureaucrats 500 से जादा उस group में students है जो civil services की तयारी कर रहे है आप जाईएगा वहाँ पर अपना answer post कीजएगा जो दूसरे students है वो आपका answer जो है वो review करेंगे आप दूसरों का answer review करना तो ऐसी healthy practice जो है वो मैं यहाँ पर conduct कराता हूँ आपके लिए मैं तो नहीं कराता है वो बिल्कुल self help practice है आप ऐसा बोल सकते हो कि सभी लोग जो है वो आपस में एक अच्छा environment create करते हैं और इस प्रकार की practice करते हैं और main आपकी practice तो आपके घर पर है यहाँ पर एक गंडे के सामबे जो मैंने भी आ पूरी information लीचे description पर एक video बना के मैंने दिया हुआ है तो आप video देख लिएगा आपको पता लग जाएगा ठीक है तो चला मिलेंगे हम लोग कल तक लिए bye bye take care have a great day ahead